दोस्तों बात करेंगे मैदा के बारे में कि मैदा कहाँ से आता है। बहुत से लोगों का क्यूरियोसिटी भरा सवाल रहता है और आप ये बिल्कुल ना सोचें कि ये फालतू वीडियो है, इसमें भी कहीं ना कहीं आपको Medical Knowledge मिलेगा और बहुत इंपॉर्टेंट है ये वीडियो, तो देखते रहिए। दोस्तों अक्सर लोगों के मन में आता है कि भाई मैदा है क्या, एक्चुअल में किस पौधे से, पेड़ से निकलता है मैदा। तो पहली चीज़ तो आप हमेशा क्लियर रखो कि जिस गेहूं से आपका आटा बनता है, रोटी खाते हैं आप, जो जो गेहूं होता है, अनाज, वीट, उसी से आटा बनता है, उसी से मैदा बनती है। आटे को आप डस्ट नॉर्मली गेहूं को पीस दो तो आटा बन जाएगा, लेकिन उसका थोड़ा सा प्रक्रिया अलग होता है, डिफरेंट होता है, ताकि मैदा को एक्सट्रैक्ट किया जाए। इसके लिए बड़े बड़े प्लांट्स होते हैं, कंपनियां होती हैं जो कि मैदा को अलग करते हैं। ठीक है, इसको समझने के लिए आपको जो एक अनाज का दाना होता है उसको समझना पड़ेगा। उसकी स्ट्रक्चर अगर आप देखते हैं फोटो में यहाँ पे, या आप उसको नग्न आंखों से भी देखते हैं फोड़ के, तो आपको समझ में आएगा कि एक ऊपर तो लेयर है येलो कलर की हल्की सी, तो वो तो क्या बोलते हैं उसे, ब्रैन, ठीक है, ब्रैन बोलते हैं वो कोटिंग को। अंदर क्या है, एंडोस्पर्म, जो कि वाइट होता है, प्योर वाइट। एंडोस्पर्म के बीच में होता है क्या, जर्म। तो यही तीन चीज़ें होती हैं। अब इसमें आपको समझ में आ रहा होगा, अगर यहाँ से हम जर्म को और जो ब्रैन है इनको हटा दें और बीच का जो एंडोस्पर्म ले लेते हैं तो क्या है, प्योर वाइट है और टेस्टी है। तो इसी को एक्सट्रैक्ट करते हैं कंपनियां, कई तरह की मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है और कई तरह की प्रक्रिया होती है, लंबी प्रक्रिया होती है। तो प्लांट में ये चीज़ होती है, फिर उसको जर्म को हटा के, ब्रांड को हटा के, फिर बीच का सिर्फ और सिर्फ उस पाउडर को लेके आपको मैदा आपके सामने ला के रख देते हैं। अब एक क्वेश्चन ये है कि हर वीडियो में ये क्यों बोलते हैं समोसा कचौड़ी मत खाओ, समोसा कचौड़ी मत खाओ, या किसी भी बीमारी में दलिया का बोलते हैं, दलिया खाओ फ़ायदेमंद है, है तो दोनों चीज़ एक ही ना, गेहूं से बन रहा है ना। तो जब सोर्स उनका एक ही है तो अलग अलग रिजल्ट कैसे होता? क्या है दोस्तों कि हर एक चीज़, चाहे वो फ्रूट्स ले लो चाहे अनाज ले लो, सबके अंदर फाइबर्स होते हैं। तो फाइबर्स हमारी बॉडी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। फाइबर आपकी बॉडी में जाएगा, इंटेस्टाइन के अंदर लंबे समय तक पड़ा रहेगा और खाने को डाइजेस्ट करने में मदद करेगा। अगर ये फाइबर ना मिले तो आदमी का पेट खराब रहने लगता है। तो जो ऊपर ब्रैन है और जो अंदर जर्म है, यही फाइबर कंटेंट्स होते हैं इसके अंदर। तो जाहिर सी बात है, आप नॉर्मल आटा खाओगे तो आपके पेट में फाइबर तो जाएगा जाएगा। तो अब जब भी किसी व्यक्ति का पेट वगैरह ख़राब होता है तो बोलते हैं चोकर वाला आटा खिलाओ, जो आटा छानने के बाद जो चोकर बचता है उसके साथ आप रोटी बना के खिलाओ तो आदमी का पेट सही हो जाता है, क्योंकि फाइबर्स उसकी बॉडी में पहुंचते हैं। तो मैदा में फाइबर का तो नामो निशान नहीं है, सिर्फ और सिर्फ टेस्ट के लिए होता है। तो जब भी कोई व्यक्ति नान खाएगा, तंदूरी रोटी खाएगा या पिज़्ज़ा बर्गर खाएगा, samosa kachori खाएगा तो उसका पेट इसलिए ख़राब हो जाता है। वही चीज़ गेहूं से बनी है लेकिन उसके अंदर फाइबर्स नहीं है। और रोटी रोटी नॉर्मली आदमी खाता है, जन्म से खा रहे हैं रोटी, सुबह दोपहर शाम खा रहे हैं, लेकिन आज तक पेट ख़राब नहीं होता, क्योंकि मालिक ने बनाने वाले ने भी जो चीज़ बनाई है वो सोच समझ के बनाई है कि इसके अंदर फाइबर्स होना ज़रूरी है, इसको आपको ज़िंदगी भर खाना है। तो आपके पेट में फाइबर्स पहुंचते हैं और आपका पेट सही रहता है। अब जब किसी व्यक्ति को कोई बीमारी हो जाती है, बोलते हैं दलिया खाओ, तो दलिया में सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि आटे को तो अपन छान भी लेते हैं, तो दलिया सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, क्योंकि उसमें तो प्योर गेहूं को तोड़ के दलिया बनाया गया है। ठीक है, तो I think आपका आपका जवाब मिल गया होगा। आ, कुछ समझ में आया, कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ से वीडियो को लाइक करें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है ताकि ऐसे वीडियोस आपको लेके आ सकूं। वीडियो अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, और रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाएं, जिससे आपको वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। इसमें कोई पैसे नहीं लगते, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। ठीक है, आप देख रहे थे gyanear the medical channel, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।